ना mutton करी, ना मटन का सालन, ना मटन कोरमा। ये है मटन की एकदम नई और अनोखी रेसिपी। तो एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी पसंद आएंगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले हमने 1 केजी मटन लेना है। मटन को अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद एक कुकर लेंगे, कुकर में वॉश किया हुआ मटन डाल देंगे इस तरह से। इसमें डालेंगे हाफ गिलास वाटर। अगर हमने 1 के जी मटन लिया है तो एक गिलास वाटर डालना है, हाफ के जी लिया है तो हाफ गिलास। हल्दी डालेंगे हाफ टी स्पून, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, 2 टेबल स्पून लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का दरदरा कूटा हुआ पेस्ट लेंगे। जो छन्नी बत्ते में कूटा जाता है उसे स्वाद अलग ही आता है। सब चीज़ों को अच्छी तरह से हमने मिक्स कर देना है। अब ढक्कन ढक देंगे और इसे बॉईल होने तक के पकने देंगे। जब तक ये बॉईल होता है तब तक हम 2 मीडियम साइज़ की अनियन लेंगे, उसे मोटा मोटा चॉप करके एक मिक्सी के जार में ले लेंगे। एक बड़ा साइज़ का टोमेटो लेंगे, उसे मोटा मोटा चॉप करेंगे और मिक्सी के जार में डाल देंगे। इसका जो है तो एकदम फाइन पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे। तो ये हमारा एक पेस्ट रेडी। और एक अब मैं आपको सीक्रेट मसाला बताऊंगी, वो आगे वीडियो में बताऊंगी। तो यहाँ पर ये पेस्ट बना लिया है हमने। यहाँ पर हमारा मटन भी जो है तो बढ़िया तरीके से गल कर रेडी हो चुका है, यानी एकदम सॉफ्ट और जूसी बन चुका है। देख लीजिए इसे किस तरह का ये बनकर रेडी हो चुका है। अब जो है तो इसमें भी हम साइड में रख देंगे ताकि जो है तो हम अपनी दूसरी तैयारी कर सकें। तो गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक बड़ा मोटे तले का भगोना रखेंगे, उसमें डालेंगे हम ऑयल, 100 से 150 ग्राम ऑयल डालेंगे। अब इसमें डालेंगे 1 कप फ्रेश मेथी की भाजी, यानी मेथी पत्ता होता है ना, वो हमने पत्ता पत्ता तोड़ा है, उसे वॉश करके एकदम फाइन चॉप किया, चॉप की हुई मेथी इसमें हम डाल देंगे। उसे थोड़ा सा सौते कर लेंगे। उसके बाद में जो टोमेटो और अनियन का जो पेस्ट हमने बना कर रखा है वो डालेंगे। अब मेन काम है इसकी हमें भुनाई बहुत अच्छी करना है कि टोमेटो भी कच्चा है और अनियन भी कच्ची है, जैसे मेथी में बहुत अच्छी तरह से हमने भून कर रेडी करना है। देखिए 5 मिनट हो चुका था। अब इसे क्या करेंगे, हम स्लो फ्लेम पर भूनने के लिए छोड़ देंगे। तब तक इसका सीक्रेट मसाला बनाएंगे। उसके लिए फिर से मिक्सी का जार लेंगे, 3 हरी इलायची लेंगे, 2 टेबल स्पून पीनट लेंगे, आधा चम्मच जो है तो ब्लैक पेपर लेंगे यानी काली मिर्च लेंगे, 2 टेबल स्पून सफ़ेद तिल लेंगे और इसका एक पाउडर बना देंगे। तो एकदम फाइन जितना हो सका उतना फाइन हमें बनाकर रेडी करना है। तो देखिए हमारा ये एक मसाला बनकर रेडी हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा खुशबूदार, इससे हमारे मटन में बहुत ही ज़्यादा स्वाद आएगा। अब यहाँ पर जो है तो हमारा मसाला बढ़िया तरीके से भुनकर रेडी हो चुका था। इसकी कंसिस्टेंसी देख लीजिए, बिल्कुल प्रॉपर ये इसकी खुशबू आने लगी थी, इतना अच्छा ये भुनकर रेडी हो चुका था। अब इसमें हमारा जो मटन था वो मटन डाल देंगे पका हुआ। अच्छी तरह से हमने मिक्स करना है।
अब इसमें जो हमने मसाला भी बनाया वो भी हम डाल देंगे। फिर से इसे अच्छा मिक्स करेंगे। इसमें डालेंगे वन टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टेबलस्पून धनिया पाउडर। अब इसे मिक्स करेंगे और फुल फ्लेम पर इसे जो है तो हम भून लेंगे ताकि ये भूनने में बहुत ही बढ़िया आ जाए और इसका ऑयल जब तक सेपरेट ना हो जब तक हम ये भून, इसे भूनते रहेंगे। अब इसमें डालेंगे स्प्रिंग अनियन थोड़ी सी, फिर से मिक्स करेंगे इसे। तो देखिए इसमें जो है तो ऑयल रिलीज़ होने लगा था और कितनी तरह, अच्छी तरह से भून कर रेडी हो रहा है। अब गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और 10 मिनट लो फ्लेम पर इसे भून लेंगे हम। तो देखिए ऑयल भी सेपरेट हो चुका है और कितना शानदार ये बनकर रेडी हुआ है। अब जो है तो हम इसे मिक्स करेंगे, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो ये हमारा मटन बनकर रेडी हो चुका है। बहुत ही शानदार और कई घर खुशबू जाने वाला ऐसा मटन ये बनकर रेडी होता है। एक बार ज़रूर से बनाकर देखिएगा। तो देखिए हमारा मटन रेडी है। इसमें हमने जो है तो वाटर वगैरह इस्तेमाल नहीं किया। अगर आपको थोड़ी पतली ग्रेवी वाला चाहिए तो आप यहाँ पर थोड़ा सा वाटर इस्तेमाल करें और इसे पका लें। तो आप एक सर्विंग डिश लेंगे और उसमें यह हमारा मटन सर्व करेंगे। नान, पराठे, पूरी, कुलचों के साथ में, तंदूरी रोटी के साथ में आप इसे बहुत ही बढ़िया तरीके से एंजॉय कर सकते हो। आई होप गाइस आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाला हर अमेजिंग से वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।